Good morning students, you are welcome in yoga class. आईए, जैसे हम लोग class में, जब class संटा था, तो हर संटर्डे को हम लोग yoga class करते थे और आप बच्चे बहुत ही उसंता पुर्वा इसका अभ्यास करते थे. तो आईए, उन सब को हम लोग एक बार पुना करने का परियास करते हैं, और मैं जैसा करता हूँ, वैसा आप लोग अभ्यास करेंगे. प्रथम अभ्यास अनुलोम बिलोम, अनुलोम बिलोम में, एक नाख को बंद करके, दुसरे नाख से स्वास, लंबी गहरी स्वास अंदर लेते हैं, फिर उसको बंद कर लेते हैं, ततपस्चा तो उसको फिर उसी नाख से छोड़ देते हैं, बतलब एक नाख से लेनी है, औ और दूसरे नाक से उसको एकजेल कर देना है फिर इनहेल करना है फिर एकजेल करना है जैसे कि लंबी सांस फेपरों में भड़ा गयरी स्वांस एक चंप के लिए इसे रोग दिया और इसे बंद करने पिर दूसरी नासिका से इसे छोड़ेंगे और बाहर पुड़ा चोड़ेंगे पुड़ा गहरी स्वांस लेंगे फिर बंद कर देंगे और तब दाहिने नासिका से उसको एक जेट करेंगे बाहर चोड़ेंगे आखें खुड़ी रख सकते हैं बंद रख सकते हैं कि रोक लेंगे कि इसको इसकी लिए को आप 15-20 बार करेंगे तो इससे आपको लाब होगा यह आपका माइंड जो है वह साथ होगा और अब कि अब हम दूसरा अभ्यास करेंगे जिसको हम लोग भ्रामडी प्रानायाम के नाम से जानते हैं कि इसमें दोनों आउटे से कान को बंद कर लेते हैं पुड़ी तरह दबा देंगे और हाथों को इस पर कार रखेंगे आखें बंद कर ले अथ्वा कुली भी रख सकते हैं लंबी गहरी स्वास अंदर लेंगे मुँ बंद करके और इसको छोड़ेंगे ओम का उचारन करते हुए उना लंबी गहरी स्वास अंदर लेंगे दोनों फेपरें में उड़ी हवा भरेंगे फिर इसा रोख लेंगे और इस्ख्रियक वही आप दश से पंदरा बार कि येगए टो इसे आप के याद दास्त बढ़ेती और माइम्ड से निगेटिवीटि बाहर निकल जाएगए और आपका मेंड सांफ सब्सक्राइब हैं करनी में लंबी गृरिषय करते हैं और इसे छोड़ते हैं एक जट्के के साथ उसे छोड़ेंगे जैसे लंबी गहरी स्वांसली फिर उसे छोड़ा फिर गहरी स्वांसली फिर छोड़ा इस तरह आप इस क्रिया को करेंगे थोड़ा जल्दी फास्ट ली करेंगे इससे आपके लंग्स की असुद्य वायू बाहर निकल जाएगी और फ्रेश सिरा अंदर आजाएगा ऑक्सीजन से आपका आपके जो लंग्स भर जाएंगे और पूरे शरीर को ऑक्सीजन की भरपुर्पूर्टी होगी अब इसके बाद हम लोग यह मुश्टी का बद्ध अब्यास करेंगे दोनों हाथ पहलाएंगे आगे सीधी तरह और अंटे को अंदर और मुट्धी को भीच लेंगे अब इसे गोल गोल गुमाएंगे गोल गोल ध्यान रहे यह हतलियां मुट्धियां आपस में अस्पर्स कड़ी हैं ऐसे कर करती रहा हैं बहुत बच्चे अलग बेसे भी करते हैं हम देखते थे वैसे कर लें लेकिन सही अभ्यास यही है इसे फिर अपोजिट डैरिक्शन में मुविं इंटू अपोजिट डैरिक्शन गोल गोल गुमाना है इससे आपके हाथ कलाई कंदे की जो नस है वो खुल अधियेगा कभी-कभी ऐसा होता है कि रख परवाह उत्कने से हथेलियां या या कंदे या कुले दर्थ करने लगते हैं और यो में दर्थ हो जाता है इस तरह आप करेंगे इस अभ्यास कोFS के प्रते दिन, दस से पंद्रा वार इसे करेंगे रिलाक्स कि अब आम लोग एस दो नहां तुपार पाफिर नीचे दो नो पैरो को आस पार्च करेंगे फिर उपार फिर नीचे आएंगे सांस छोड़ते हुए तो पैरों को छोड़ेंगे और सर नीचे फिर इसी मुद्रा को पुना करेंगे सांस रोक के पीछे फिर सांस छोड़ते हुए नीचे यह किरिया भी आप पांच बार कर सकते हैं पांच से दस बार कर सकते हैं रिलाक्स झाल